नमस्कार दोस्तो टेक्निकल इस्टार रहित मैं आपका स्वागत है मैं हूँ रोहित और आप देखराएं टेक्निकल इस्टार रोहित दोस्तो आज की इस पुडिमें हम यूटुब को एक न्यू फीचर्स के बार मैं आपको बताने वाला हूं तो चलिए देखते हैं कौन सा YouTube में एक नया features आया है तो सबसे पहले तो आपको YouTube आप open कर लेना है अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो तो सबसे पहले तो हम चलते हैं homepage के उपर तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो जो हमें YouTube पे हमें option मिल दा था वीडियो अपलोड करने का वह हमें उपर देखने को मिलता था और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो कि यह जो बीच में center में plus का आइकन देखने को मिल रहा है और इसके उपर आप क्लिक करते हो तो आपको सारे वीडियो देखने को मिलती है तो इस टाइप से कुछ option आगिया है YouTube में और जो notification का option था वो आप दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर सर्च के बगल में उपर में देखने को मिल रहा है तो यह YouTube का बहुत ही अच्छा feature आया है और इससे जो YouTube का इंटरफेस है वो बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में तो आपको यह features कैसा लगा वीडियो के लिए कमेंट करके जरूर बताईगा और साथ ही दूस्तों आपको वीडियो को like भी कर देना है तो अब हम जानते हैं कि यह features कैसे आपको मिलेगा तो सबसे पहले तो आपको play store open करना है और यहाँ पे YouTube app open करना है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा update तो guys आपको क्या करना है उसको update कर देना है और जैसे आप update कर दोगे install करोगे तो फिर आपको YouTube पे आना है और जैसे आप YouTube app open करोगे तो कुछ इस टैप इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यह जो YouTube का इंटरफेस है बहुत ही अच्छा लग रहा है यह तो आपको पमेंट करके बताना है कि इसका इंटरफेस आपको पहले से कैसा लग रहा है तो और यहाँ पे जो notification का था तो यहाँ पे आपको notification देखने को मिल रहा है यहाँ पे मैंने आपको बता दिया यहाँ पे हमें जो वीच माम प्लस का इकन देखने को मिलडा है इसके उपर क्लिक करेंगे तो हमारी सारी वीडियो आ जाएंगे यहां से वीडियो अप्लोड कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आप हमारी चैनल से नहे हो तो रेट बटन को दबा के आपको क्या करना है चैनल को सब्सक्राइब कर देना है इस सबसे पहले मिल पाए और आप उस वीडियो को सबसे पहले देखवाओ फिर मिलता में एक निव वीडियो के सांथ तब तक के लिए जय भारत बंदे मात्रम